यूक्रेन रूस यूद के बाद भारत ने जिस तरीके से रूस के लिए अंतराश्टिय मोर्चे पर रूस के प्रती न्यूट्रल स्टेंड रखा है इसका फादा भारत को भी मिल रहा है रूस ने भारत को तेल की सप्लाई जारी रखी है अब पाकिस्तान भी रूस से उसी दाम में तेल खरीदना चाहता है जिस दाम में रूस भारत को तेल दे रहा है पाकिस्तान इस समय तेल संकट से जूज रहा है देखिए यह रिपोर्ट भारत अभी भी अपने संसादों के लिए रूस से तेल का आयाक कर रहा है अब इस पर पाकिस्तान की भी नजर पड़ गई है मंदी से जूज रहा पाकिस्तान मौजुदा दौर में तेल संकट से भी कुजर रहा है पाकिस्तान अब रूस से तेल खरीदना चाहता है वो भी उसी दाम में जिस दाम में इसकी सप्लाई भारत में रूस करता है दरसल पाकिस्तान के वित्तमंतरी इशाग डार सैयुक तरास्टर अमेरिका की यात्रा पर थे इस दोरान उन्होंने पाकिस्तान सरकार की मन्शाव्यक्त की वित्तमंत्री इशाक डार ने कहा कि रूस भारत को जिस कीमत पर तेल की सप्लाई कर रहा है अगर उसी कीमत पर वो पाकिस्तान को भी दे तो पाकिस्तान भी रूस से तेल खरीदने की दिशा में आगे बढ़ेगा इशाग डार ने आगे कहा कि पस्टिमी देशों को पाकिस्तान के माध्यम से तेल खरीदने में कहीं कोई परिशानी नहीं होगी हालकि इस दोरान वित्तमंत्री ये मानने से नहीं चुके कि वर्तमान समय में पाकिस्तान बाड के दुश्ट्रभावों से लड़ रहा है जब पुतिन ने युक्रेन से जंग छेड़ी थी उस समय इमरान खान पाकिस्तान के प्रधान मंत्री थे जो मौस्को के दौरे पर थे ऐसे समय में इमरान खान की मौस्को यात्रा का संयुक तराज अमेरिका ने किसी भी सूरत में स्वागत नहीं किया था बाद में इमरान खान ने अमेरिका को दूशी ठहराया उन्होंने पीटी आई को पाकिस्तान की सक्ता से बेदखल करने में अमेरिकी साज़िश का आरूप लगाया उसी समय इमरान खान ने रूस के साथ इंधन की कीमतों पर बादचीत के लिए भारत की प्रशंसा की थी से बड़ा आयातक देश है 2020-21 में उसने एक तिशमलव नौदो अरब डॉलर मुले के कच्चे तेल का आयात किया रूस से तेल खरीदने की अपनी मंचा को पाकिस्तान ने जाहिर कर दिया है पाकिस्तान की राजदूत शफकत अली खान ने भी बयान दिया कि उनका देश रूस से गेहूं खरीदना चाहता है राजदूत ने कहा कि रूस हमारे लिए एक नय आपूर्ती करता की रूप में उभरा है जब हमारे लिए खाद दे आपूर्ती की बात आती है तो हम रूस को एक दीरककालिक और इस्थिर भागीदार की रूप में देखते हैं इन सब के बीच पाकिस्तान की किरकरी भी खूब हो रही है अंतरास्ट्री मंच पर उसका रवय्या मांगने वालों की तरह प्रतीत हो रहा है बीते समय अमेरिकी रास्ट्र पती जो बाइडन ने कहा था कि पाकिस्तान दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है बाइडन के इस बयान की पाकिस्तान के मौझुदा प्रतानमंत्री शहवास शरीफ ने कड़ी आलोचना की थी और बाइडन के बयान के जवाब में कहा था कि पाकिस्तान एक जिम्मेदार पर्मानू रास्ट्र है आपको बता दें कि बीते दिनों में अमेरिका पाकिस्तान के संबंध बिगडे हैं अब रूस के आगे तेल के लिए हाथ पहलाने की पेशकश कर चुका पाकिस्तान क्या इस मामले में रूस की और से कोई सकरात्मक प्रतिसात पाता है ये फिलहाग देखने वाली बात होगी